हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल Carewell Pharma में। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले अपने दो इंपॉर्टेंट टॉपिक। पहला हमारा रहेगा ORS और दूसरा हमारा रहेगा Physiological Acid Base Balance. अब देखो, ये वाला जो टॉपिक है ये तो हमारा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा लेंथ में आता था, यानी कि लॉन्ग में टेन मार्क्स वगैरह में भी कई बार देखने को मिला है। इसके अलावा हमारा जो ORS वाला टॉपिक है, तो अगर ये या तो लॉन्ग में आएगा कि write down the ORS and its composition, तो वो पाँच नंबर सात नंबर इससे ज़्यादा हमें कभी नहीं आता, और मेनली हमारे वैसे टू मार्क्स में ही आता है, तो उसमें आपको ORS की डेफिनेशन, फुल फॉर्म और ये थोड़ी सी बातें लिखनी पड़ेंगी। तो चलो एक एक करके इन दोनों टॉपिक को हम इस वीडियो में कवर करते हैं। पहला अगर हम बात करें यहाँ ORS के बारे में, तो देखो ORS की फुल फॉर्म हमारी होती है ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन। अब कई जगह पे जो है सॉल्यूशन को हम साल्ट भी बोलते हैं। अब साल्ट क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसके अंदर जो हमारे कंपोजिशन में पड़े हैं ये हमारे मोस्टली क्या होते हैं, साल्ट होते हैं, जैसे हमारा NaCl या फिर KCl हो गया। अब इसको अगर हम और थोड़ा सा डिफाइन करें तो देखो हमारी जो कंडीशन क्या होती है हमारी बॉडी की, जिसमें क्या होता है हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा फ्लूइड लॉस हो जाता है। अब अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखी होगी, इसीलिए बोलते हैं ना कि आप पहले की वीडियो अगर देखते हुए आओगे तो आपको नेक्स्ट वाली वीडियो काफ़ी अच्छी समझ आएगी। तो जो भी हमारे प्रीवियस लेक्चर हैं, यूनिट वगैरह के जो वीडियोस हैं, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगी प्लेलिस्ट की, वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हो। चलो सिंपल अगर यहाँ पे समझें तो मान लो कई बार क्या होती है हमारी बॉडी में कुछ डिसीज आती है, जैसे या तो वॉमिटिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा उल्टियाँ वगैरह हो रही हैं, या किसी को हो गया डायरिया, डायरिया बोले तो दस्त या फिर लूज मोशन। तो उस केस में क्या होता है कि हमारी बॉडी का जो फ्लूइड है, यानी कि जो लिक्विड वाला पार्ट है, वो बहुत ज़्यादा मात्रा में बॉडी से निकल जाता है, और उस केस में क्या होगा हमारी बॉडी में इन फ्लूइड्स की कमी हो जाएगी, और इनकी कमी होने की वजह से हमारी बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट की भी कमी हो जाएगी, और ये हमारी बॉडी में एक तो होम्योस्टेसिस को कम कर देता है, जो हमारी पूरी बॉडी बैलेंस में रहती है। उसके अलावा हमारी बॉडी में बीमारियां वगैरह भी आ सकती है, हम लोग कमजोर हो जाएंगे, वीक हो जाएंगे और कुछ काम धंधा नहीं कर पाएंगे। तो अब इनको फुलफिल करने के लिए हमने प्रीवियस वीडियो में तो बात की थी Electrolyte Replacement Therapy के बारे में, लेकिन इस वीडियो में हम इसमें बात करेंगे ORS यानी कि Oral Rehydration Solution या साल्ट के बारे में। तो ये एक्चुअल में हमारे एक सॉल्यूशन साल्ट होता है जो हमारे इसी प्रॉब्लम, यानी कि जब हमारी बॉडी में फ्लूइड्स की कमी हो जाती है या फ्लूइड लॉस हो जाता है, उस सिचुएशन में हम इस वाले सॉल्यूशन का यूज़ करते हैं और ये हमारी बॉडी में उस फ्लूइड को रिकवर करने में हमारी हेल्प करता है। अब देखो ये कैसे करता है, क्या करता है, तो यहाँ हम पढ़ें। पहले इसको अगर हम डिफाइन करें तो सिंपल बोल सकते हैं कि it is a solution which are use to treat fluid loss which occur due to diarrhoea, vomiting और अदर डिसीज। और इन सबको मिलाकर हम बोल देते हैं डिहाइड्रेशन। डी मतलब डिलीट हो जाना और हाइड्रेशन मतलब हमारी बॉडी में जो फ्लूइड है या वाटर वाला है वो, तो वो हमारी बॉडी में कम हो जाता है। तो ये हमारा सिंपल डिहाइड्रेशन हो जाता है। अब इसके अलावा जो ORS है वो हमारे इसी फ्लूइड लॉस हुआ या डिहाइड्रेशन है उसको फुलफिल करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि ये हमारे एक इस तरह का, मतलब आपके पाउच में एक फॉर्म आएगा और इसको आप पानी में डिजोल्व करोगे तो इस तरह का पूरा एक सॉल्यूशन बन जाएगा और उसके अंदर हमारे ढेर सारे इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं। जब आप इसको बॉडी में पियोगे तो जो इलेक्ट्रोलाइट है इनकी कमी यहाँ पर पूरी हो जाएगी और डायरेक्टली हमारे ब्लड में एब्जॉर्ब होकर जो भी हमारे सॉल्यूशन फ्लूइड है उस कमी को पूरा कर देता है। तो सिंपल सा हमारा ये एक सॉल्यूशन होता है। अब ये हमारा सिंपल है, चीप है और इफेक्टिव वे होता है हमारे डिहाइड्रेशन को ट्रीट करने के लिए, ठीक है। इसके अलावा इसके अंदर हमारे पाए जाते हैं sodium chloride, potassium, water and कुछ बेसिक न्यूट्रिएंट जैसे ग्लूकोज वगैरह। तो ये कुछ हमारे कंपाउंड्स हैं जो इसी के अंदर हमारे पाए जाते हैं। अब देखो ये तो हमारा सिंपल हो गया, लेकिन अब आपसे एक क्वेश्चन है कि आप ORS को कैसे डिफाइन कर सकते हो, यानी कि यहाँ पर है और भी कुछ तरीकों से हम ORS को डिफाइन कर सकते हैं। सिंपली आपको इसकी डेफिनेशन कमेंट सेक्शन में लिख के बतानी है, ठीक है। अब यहाँ पर हम पढ़ते हैं इसका next topic composition of ORS, जो हमारा कई बार इसकी जगह पे आ जाता है। तो देखो यहाँ पर मैंने आपको नाम पहले ही बता दिए, हमारा सोडियम, क्लोराइड, पोटेशियम, वाटर, ये सब होते हैं। तो पहले हमारा एक इसका स्टैंडर्ड फार्मूला था जिसके अंदर हमारी ऑस्मोलैरिटी थी 310 M O S M पर, पर लीटर, यानी कि एक लीटर के अंदर इतनी हमारी ऑस्मोलैरिटी होती थी, ठीक है। अब हमारा जो न्यू फार्मूला आया उसमें हमारी ये कर दी गई है 245 और इसका फार्मूला यहाँ पे लिखा है और ये फार्मूला हमारा रिकमेंडेड किया गया है डब्ल्यू एच ओ। अब W H O World Health Organization जो हमारे पूरे वर्ल्ड में हमारी हेल्थ वगैरह को मतलब देखती है और संभाल के हमको रखती है। उसके अलावा हमारी यूनिसेफ भी है, इसकी फुल फॉर्म किस किस को बताए देखते हैं भाई, नीचे लिख के बताओ। अब यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि इनके द्वारा जो नया फॉर्मूला आया वो हमारा कुछ इस तरीके का रहा और इसके अंदर कितनी किसकी कंसंट्रेशन होती है वो यहाँ पे लिखी है और टोटल हमारी जो इसके अंदर ऑस्मोलैरिटी होती है वो होती है 245। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो टोटल हमारे यहाँ पर पांच कंपाउंड है। पहला हमारा आता है NaCl जो हमारा एक साल्ट है और ये हमारा 2.6 ग्राम में प्रेजेंट होता है। पहले ही बता दूं कि ये दोनों पार्ट अलग हैं और ये वाला हमारा एक अलग है और ये इन्हीं की कंसंट्रेशन है कि ये कितने में प्रेजेंट होता है। तो NaCl की जो हमारी कंसंट्रेशन है वो होती है 75 M और कैपिटल M होती है। फिर KCl हमारा पोटेशियम क्लोराइड के बारे में बात की जाए तो ये लगभग हमारा डेढ़ ग्राम प्रेजेंट होता है और इसमें ट्वेंटी एम एम हमारी प्रेजेंट होती है। तीसरा हमारा होता है ट्राई सोडियम सिट्रेट। अब ट्राई सोडियम सिट्रेट हमारा एक तरह से बेस की तरह यहाँ काम करेगा और इसके अंदर हमारा 2.9 ग्राम हमारे ये मतलब प्रेजेंट होता है और इसमें ऑस्मोलैरिटी होती है 65 mm। अब इसके अलावा ग्लूकोज हमारा प्रेजेंट होता है इस पूरे सॉल्यूशन में जो लगभग हमारा 13.5 ग्राम प्रेजेंट होता है और इसमें होती है ये ये वाला आयन सभी छोड़ दो। और फिफ्थ हमारा होता है वाटर जो एक लीटर है, तो एक लीटर पानी में इन सबको हम डिजोल्व कर देंगे और हमारा ORS का घोल जो है बन जाता है। अब देखो, अब हम यहाँ पर देखते हैं कि देखो ये तो हमारे सारे थे लेकिन इनके अंदर हमारे आयंस कौन से प्रेजेंट थे। तो NaCl से हमको मिल गया सोडियम, पोटेशियम क्लोराइड यानी कि KCl से हमको मिल गया K, और यहाँ पर KCl और इन दोनों में हमारा एक मिल जाता है हमको क्लोराइड Cl मिल जाता है। अब ट्राइसोडियम सिट्रेट से हमको मिल जाता है सिट्रेट और ग्लूकोज से हमको मिल जाता है ग्लूकोज। तो ये टोटल हमारे पांच तरीके के इसमें कंपाउंड यहाँ हम बोल सकते हैं आयन प्रेजेंट है जिनसे हमारे ये पूरा रिकवरी यहाँ पर होगी। तो यही था हमारा बेसिकली कंपोजिशन ORS का। तो यही हमारा क्वेश्चन भी आता है कभी ORS क्या है और उसके कंपोजिशन का, यही हमको बताना होता है। इसके अलावा जब किसी को एक्यूट डायरिया यानी कि नॉर्मल होता है तो उसमें पोटेशियम आयन जो हमारा होता है वो बहुत ज़्यादा लॉस्ट हो जाता है। उस चक्कर में ये पोटेशियम हमारा हो जाता है मेन कंपाउंड जो ORS के अंदर बोला होता है मेन एलिमेंट। इसके अलावा हमारा सिट्रेट वगैरह ये कुछ बेसिक ऐड होते हैं। और इसके अलावा जो हमारा ORS है उसमें एल्कली को मतलब जो हमारा कभी एसिडिटी ज़्यादा हो जाती है उसको प्रिवेंट करने के लिए हमारे यूज़ होते हैं। इसके अलावा हमारा सोडियम और वाटर है वो हमारे इसके एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देते हैं जो हमारी बॉडी में, जिससे हमारी एब्जॉर्प्शन बढ़ जाएगी जब तो लिक्विड हमारी बॉडी में ज़्यादा देर तक टिका रहेगा और हम लोगों को जो लॉस हो रहा था फ्लूइड बार बार निकल रहा था वो थोड़ा सा कम हो जाएगा।
अब इसको लेते कैसे हैं, एडमिनिस्टर कैसे करेंगे, तो इसको एक तो ओरली रूट से करना है यानी कि ऊपर से, और इसको कैसे करना है, हाफ से एक घंटे के अंदर लगभग आप इसको मतलब ड्रिंक कर सकते हो, पी सकते हो आधा एक घंटे के अंतराल में। और जब स्टार्टिंग हो यानी कि जब आपको एकदम होना शुरू हुए उस टाइम पर लगभग आपको पाँच से साढ़े सात परसेंट जो इसका वॉल्यूम होगा वो दो से चार घंटे के अंदर लेते रहना है। ऐसा नहीं है एक बार में सारा पी लिया आपने, अब आपको जब दस्त हो रहे हैं वो हो रहे हैं तो सारा निकलता रहेगा, तो आराम आराम से आपको अपनी बॉडी में पीते रहना है, ठीक है। और अगर नॉर्मल है तो बस आप आधा एक घंटे के अंदर में इसको बार बार जो है पी सकते हो। इसके अलावा इसके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं हमको। पहला हमारा आता है हाइपर नेट्रेनिया। अब नेट्रेनिया का मतलब समझे तो यहाँ हमारी बात हो रही है सोडियम की, यानी कि सोडियम अगर ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि इसके अंदर सोडियम आयंस होते हैं, और हाइपर कैलेमिया मतलब पोटेशियम अगर ज़्यादा हो जाएगा, तो अगर कोई नॉर्मली पी रहा है, इसको ज़्यादा ही पी रहा है, तो इनकी बॉडी में हो सकता है कि ये हमारे सोडियम और पोटेशियम की वैल्यू हमारी बढ़ जाती है। यूजेस के बारे में बात करें तो वही इलेक्ट्रोलाइट जो हमारी बॉडी में लॉस हो जाते हैं उनको रिकवर करने के लिए, और जो फ्लूइड लॉस हुआ है उसको ओवरकम करने के लिए हमारे इस्तेमाल होता है। अब इन्हीं पूरी प्रोसेस यानी कि ORS में एक ORT और आती है जिसका नाम है Oral Rehydration Therapy, जो कई बार आ जाती है। तो ये हमारी एक सिंपल, चीप और इफेक्टिव थेरेपी होती है जो हमारी डिहाइड्रेशन की प्रोसेस को ठीक करती है। एग्जाम्पल के लिए हमारा ORS हो गया, यानी कि ORS हमारा एक ORT यानी कि Oral Rehydration Therapy के अंतर्गत आता है, जिसको हम इस तरह से यूज़ करते हैं। तो ये हमारा पूरा फंडा था ORS के बारे में। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है Physiological Acid Base Balance. तो देखो इस टॉपिक में हमको क्या पढ़ना है मेनली कि हमारा जो बॉडी में कुछ एसिड और बेस प्रेजेंट होता है तो उसका बैलेंस बनाना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो इसको बैलेंस को कैसे बनाना है वो हम थोड़ी देर में समझेंगे, पहले समझते हैं कि ये बैलेंस एक्चुअल में होता क्या है। तो देखो हमारी बॉडी है, मान लो ये है, तो इस बॉडी के अंदर हमारे ढेर सारे फ्लूइड्स प्रेजेंट है जो हम ऑलरेडी जानते हैं, जैसे हमारा एक सलाइवा हो गया, पेट के अंदर एच हो गया, हमारा बहुत सारे फ्लूइड्स हैं। तो हर एक फ्लूइड्स का एक नेचर है, कोई फ्लूइड्स हमारा एसिडिक है नेचर में, कोई फ्लूइड्स हमारा बेसिक है नेचर में, सिंपल सा फंडा है। अब ये जो हमारे हैं कुछ हमारे साल्ट भी प्रेजेंट है। अब ये जो होते हैं ना इनका कुछ पीएच फिक्स होता है। अब जो हमारे एसिड है वो उनका पीएच लगभग हमारा जीरो से सात तक है, और जो हमारे बेस है उनका लगभग हमारा सात से चौदह तक होता है। ओके, सिंपल सा फंडा है। अब यहाँ पर क्या होता है कि जो हमारा कंपाउंड या जो भी हमारा बॉडी के अंदर सॉल्यूशन प्रेजेंट है, जैसे एग्जांपल के लिए हमारा ब्लड है, उसका पीएच हमारा होता है 7.42 के अप्रॉक्स होता है, यानी कि थोड़ा सा ऊपर नीचे होता है। तो ये हमारा क्या हो गया, सात से ऊपर हो गया, तो स्लाइटली बेसिक हो गया। ऐसा नहीं बोलेंगे कि पूरा बेसिक है, पर स्लाइटली क्या हो गया, एक बेसिक नेचर का हो गया। और इसका पीएच हमारा एक फिक्स है सेवन पॉइंट फोर टू। अब क्या होता है कि हमारी बॉडी में जो ब्लड है अगर उसका पीएच हम इससे कम कर देते हैं, जैसे ज़्यादा कर देते हैं, तो भाई ब्लड का जो हमारी बॉडी में काम है वो अच्छी तरह से परफॉर्म नहीं किया जाएगा। जो न्यूट्रिशन को इधर उधर पहुंचा रहा है, ऑक्सीजन को अपनी जगह पे पहुंचा रहा है, तो ये काम हमारा अच्छे से नहीं हो पाएगा। तो इस चक्कर में हमारे लिए कंपलसरी हो जाता है कि हमारी पूरी बॉडी में पीएच जो होते हैं वो जिस जिसमें मतलब सबस्टांस का जितना डिसाइड किया गया है वो उतना ही होना चाहिए। अगर वो कम ज़्यादा होता है तो वो हमारी बॉडी के लिए नुकसानदायक हो सकता है। अब कई केस में ऐसा भी होता है सीवर में कि अगर मान लो ब्लड का पीएच बहुत ज़्यादा कम हो गया या ब्लड का पीएच बहुत ज़्यादा ज़्यादा हो गया, उस केस में भाई जो पर्सन है जिसका जो ब्लड है उसकी मौत भी हो सकती है, यानी कि डेथ भी कर सकते हैं। तो इसीलिए ये हमारा टॉपिक एसिड बेस बैलेंस वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सबका जो पीएच है वो एकदम बैलेंस होना चाहिए। ये सिंपल सा एक लॉजिक आप समझ गए क्यों होना चाहिए, कैसे। अब ये हमारा डिपेंड किस पे करता है, तो जो हमारा पीएच होता है, इस पीएच को अगर हम डिफाइन करें तो क्या करते हैं, it is the negative logarithm of H positive ion, यानी कि मेनली हमारा जो पीएच है वो हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है। अब ये दो तरह से होगा, अगर मान लो पीएच हमारा है वो हमारा सात से नीचे तक है तो वो हमारा एसिडिक है, और जब एसिडिक है तो उसका पीएच हमारा कम है, लो पीएच, तो उस केस में क्या होता है हमारे हाइड्रोजन आयन है वो ज़्यादा हो जाते हैं। यानी कि अगर मैं सिंपल बताऊँ तो हाइड्रोजन आयन हमारे जितने ज़्यादा होंगे कोई सॉल्यूशन हमारा उतना ज़्यादा एसिडिक होगा, और हाइड्रोजन आयन हमारे जितने कम होंगे कोई सॉल्यूशन हमारा उतना ज़्यादा बेसिक होगा। सिंपल सा लॉजिक हो गया हमारा। तो एसिडिक है तो मतलब हाइड्रोजन आयन ज़्यादा है, बेसिक है तो हमारा हाइड्रोजन आयन कम है। और एसिडिक कौन सा होता है जिनका पीएच हमारा कम होता है, और बेसिक कौन होता है जिनका पीएच हमारा ज़्यादा होता है। सिंपल सा लॉजिक है, कोई ज़्यादा नहीं है। और इसीलिए हमको इसको मतलब बैलेंस बनाना बहुत ज़रूरी है। एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको ब्लड बताया, जैसे मान लो तो ब्लड का पीएच अप्रॉक्स हमारा होता है सेवन पॉइंट फोर टू, और इसकी एक रेंज हमारी बनी होती है लगभग सिक्स पॉइंट एट से एट के करीब। और अगर एक बेसिक रेंज देखे जाए जो हमारा ब्लड होता है उसकी क्या होती है सेवन पॉइंट थ्री फाइव से लेकर सेवन पॉइंट फोर फाइव, यानी कि अगर हमारा जो ब्लड है उसका पीएच सेवन पॉइंट थ्री फाइव से लेकर सेवन पॉइंट फोर फाइव तक है तब हम बोलेंगे हमारा पीएच नॉर्मल है। लेकिन अगर हमारा सेवन पॉइंट थ्री फाइव से कम हो जाता है तो उसको हम बोलेंगे एसिडोसिस। एसिडोसिस का मतलब क्या है कि उसका हो गया नेचर एसिडिक, यानी कि एसिडोसिस से एसिडिक नेचर हो गया, क्योंकि वो सात से कम हो गया तो नेचर हमारा हो गया एसिडिक। और अगर ये सेवन पॉइंट फोर फाइव से ज़्यादा हो जाएगा तब हम बोलेंगे कि जो हमारा ब्लड है वो एल्कलोसिस हो गया। एल्कलोसिस मतलब एल्कलाइन मतलब बेसिक, यानी कि अब हमारा ब्लड हो गया हल्का सा बेसिक नेचर का। तो यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन अब अगर हमारी ये रेंज और आगे जाती है, यानी कि मान लो अगर एसिड में पहले ले लें तो अगर अब हमारा जो ब्लड है उसकी पीएच सात से कम हो जाती है तो उस केस में हमारी हो जाएगी डेथ, यानी कि हमारा ब्लड का इतना पीएच हो जाएगा तो पूरी बॉडी में एसिड एक तरह से फैल जाएगा और वहाँ पर डेथ हो जाएगी। और इसी तरह से हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि अगर यहाँ पे पीएच हमारा सेवन पॉइंट एट से ज़्यादा हो जाता है, यानी कि आठ से अगर ज़्यादा हो जाता है, उस केस में अभी हमारी यहाँ पे डेथ हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर हमारा ब्लड हो जाएगा पूरा का पूरा बेसिक और वो हमारी बॉडी को एक तरह से क्या ही है मतलब काम नहीं करेगा, परफॉर्म नहीं करेगा। तो इसीलिए इनका बैलेंस बनाना हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो अब इस एसिड बेस बैलेंस को मेंटेन करने के लिए हमारे पास जो है टोटल तीन सिस्टम, पहला हमारा है Buffer System, दूसरा हमारा है रीनल सिस्टम और तीसरा हमारा आता है रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो Buffer System के बारे में तो आप लोगों ने एसिड बेस बफर वाला पूरा फंडा अच्छे से पढ़ा है, वहाँ पे आप बहुत अच्छे से जानते हो कि बफर का काम हमारा क्या होता है कि मान लो अगर हमारे पास कोई भी एक सॉल्यूशन है, अगर मैं बताऊँ ये मान लो हमारे पास सॉल्यूशन है, तो अगर इस सॉल्यूशन में मैं क्या करूँ बफर की कुछ बूंद या बफर का कोई ड्रॉप डाल दूँ तो इसका जितना पीएच होगा ना वो उतना ही पीएच रहेगा, ना वो पीएच हमारा कम होगा ना वो पीएच हमारा ज़्यादा होगा। तो बफर एक्चुअल में क्या करता है वो इस पीएच के एक्सचेंज को मतलब रजिस्ट कर देता है। Buffer are those solution which resist the change of pH, यानी कि वो हमारे पीएच के रजिस्ट पीएच को जो हमारा है उसके चेंज होने से बचा देता है, जो सॉल्यूशन है उसके पीएच को चेंज नहीं होने देता है। तो पहला हमारा है Buffer System. अब Buffer System में बफर हमारे पीएच को चेंज होने से रोक रहे हैं, सिंपल सा फंडा है, और इसी वजह से वो हमारे एसिड बेस बैलेंस को बताते हैं। अब वो बफर पीएच को मतलब रोक कैसे रहे हैं, तो इसका सिंपल सा फंडा है, मान लो यहाँ पर तो इसके लिए हम एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लो हमारे पास एक सॉल्यूशन है, चलो हम इसको मान लेते हैं कि ये हमारा क्या है, ब्लड का सॉल्यूशन है। हम इसको थोड़ा सा रेड कर देते हैं। तो मान लो ये हमारा एक ब्लड का सॉल्यूशन है। अब इसकी पीएच हमने अप्रॉक्स ले ली 7.42 के अलावा। ओके, अब यहाँ पर हमारे पास दो ही सिचुएशन हो सकती हैं, या तो हमारा जो ब्लड का पीएच है वो या तो एसिडोसिस जाएगा यानी कि कम हो जाएगा, एसिडिक होगा, या इसका पीएच बढ़ेगा तो वो एल्कलोसिस हो जाएगा। हमको दोनों ही सिचुएशन यहाँ पे जो है प्रिवेंट करनी है। अब एक एक करके हम समझते हैं। पहला हमारा था Buffer System. तो Buffer System के अंदर हमारे तीन और आते हैं, या, हम दो के बारे में बात करेंगे। तो Buffer System के अंदर हमारे दो सिस्टम और आते हैं, जिसमें पहला सिस्टम आता है बाइकार्बोनेट Buffer System. अब आपको पता होगा तो bicarbonate is the example of buffer, यानी कि बाइकार्बोनेट एक हमारा बफर होता है। तो अब ये हमारा काम कैसे करेगा वो आपको यहाँ समझना है। बाकी जो बाइकार्बोनेट है इसको carbonic acid bicarbonate buffer system भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें हमारा कार्बनिक एसिड भी यूज होता है और बफर बाइकार्बोनेट भी यूज होता है। अब समझो कि ये हमारा कैसे इस पूरे को प्रिवेंट करता है। तो मान लो यहाँ पे हमारा पूरा ब्लड था और ब्लड में अब पहली कंडीशन क्या हो गई कि ब्लड हमारा जा रहा है ऊपर को, यानी कि ब्लड का पीएच हमारा ऊपर बढ़ता जा रहा है, तो वो हमारा एल्कलोसिस हो रहा है। अब जब पीएच हमारा ऊपर बढ़ रहा है तो एल्कलोसिस हो रहा है, और एल्कलोसिस में क्या होता था कि हमारा जो हाइड्रोजन आयन है वो लो हो जा रहे थे, क्योंकि यह मैंने आपको पहले ही बताया कि एसिडोसिस मतलब हमारा जो पीएच है वो हमारा डाउन हो गया, और पीएच डाउन है इसका मतलब क्या है हमारे हाइड्रोजन आयन ज़्यादा। तो मैंने पहले ही बताया कि हाइड्रोजन आयन जितने ज़्यादा वो कंपाउंड हमारा उतना ज़्यादा एसिडिक, और हाइड्रोजन आयन हमारे जितने कम वो कंपाउंड हमारा उतना ज़्यादा बेसिक। तो इसमें हमारे हाइड्रोजन आयन कम है और इसमें हमारे ज़्यादा है। तो अब हम क्या करें कि अगर एल्कलोसिस में जिसमें हाइड्रोजन कम होते हैं इसमें अगर थोड़े से हम हाइड्रोजन और दे दें तो यहाँ पर क्या होगा कि ये हमारा बैलेंस बन जाएगा। तो एल्कलोसिस वाली कंडीशन में हम क्या करते हैं कि इसमें हम हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन बढ़ा देते हैं, और जो एसिडोसिस है इसमें हम क्या करेंगे कि इसमें हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन हम घटा देते हैं। तो इस तरह हम इसको पूरा का पूरा बैलेंस बनाते हैं। तो पहली सिचुएशन हमारी एल्कलोसिस वाली थी, इसमें क्या हुआ कि हमारे हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन कम होती है, इसीलिए ये हमारा थोड़ा सा बेसिक होता है। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं कि जो हमारा कार्बोनिक एसिड है वो यहाँ पर यूज करते हैं, और वो कार्बोनिक एसिड रिलीज कर देता है हाइड्रोजन को। कैसे करता है, तो जब इसकी डिसोसिएशन होती है, देखो यहाँ कार्बोनिक एसिड है हमारा, जब ये डिसोसिएट करेगा तो ये हमारा H पॉजिटिव आयन, और यहाँ से एक H निकल गया तो यहाँ पर क्या बचा, बाकी HCO3 बचा, तो वो हमारा HCO3 negative में यहाँ पे टूट जाता है। तो इस तरह क्या हो जाता है इसका ब्रेकडाउन। तो यहाँ पर हमारा ये H पॉजिटिव आयन क्या होगा, रिलीज हो गया। अब ये H पॉजिटिव आयन हमारे एल्कलोसिस वाली कंडीशन में यूज होने लगेंगे, यानी कि मान लो यहाँ पर हमारे ये बढ़ गया तो मैंने इसमें क्या डाल दिया, अपना कार्बोनिक एसिड डाल दिया। कार्बोनिक एसिड डाला, ये हमारा यूज हुआ, और यूज होने के बाद वो हमारा ब्रेकडाउन हुआ, और ब्रेकडाउन होकर उसमें रिलीज होंगे H पॉजिटिव आयन, और वो H पॉजिटिव आयन क्या करेंगे इसमें, यानी कि एल्कलोसिस में इसके अमाउंट को बढ़ा देंगे, और जैसे जैसे हमारे H पॉजिटिव आयन बढ़ेंगे हमारा जो एल्कलोसिस था वो हमारा धीरे धीरे नॉर्मल कंडीशन में आने लगेगा, और इस तरह हमारा पूरा जो बैलेंस है वो यहाँ पर बन जाएगा। सेकंड केस मानते हैं कि मान लो अब हमारी कंडीशन होगी एसिडोसिस, यानी कि वहाँ पे हो गया कंडीशन एसिडिक, और एसिडिक का फंडा मैंने सिंपल बताया कि H पॉजिटिव आयन जितने ज़्यादा वो कंपाउंड हमारा उतना ज़्यादा एसिडिक। तो एसिडिक का मतलब क्या है कि यहाँ पर हाइड्रोजन आयन हमारे बढ़ गए हैं, और जब हाइड्रोजन बढ़ गए हैं तो अब हम क्या करेंगे, हम इस सॉल्यूशन में डाल देते हैं बाइकार्बोनेट बफर। तो जब इसमें हम बाइकार्बोनेट वाला सिस्टम डालते हैं तो बाइकार्बोनेट हमारा होता है HCO3 negative, और इस पर होता है नेगेटिव चार्ज। तो जब ये हम इस पूरे सॉल्यूशन में डाल देंगे तो इसमें जो एक्स्ट्रा वाले हमारे हाइड्रोजन होते हैं वो क्या करेंगे, वो इसके साथ रिएक्ट कर जाएंगे, और जब वो हमारे इसके साथ रिएक्ट करेंगे तो ये हमारा फिर से बना देगा कार्बोनिक एसिड, और इस तरह क्या हो जाएगा, जो इसके अंदर एक्स्ट्रा वाले हाइड्रोजन थे वो हमारे रिएक्ट कर जाएंगे बाइकार्बोनेट के साथ में, तो इसमें जो हाइड्रोजन की अमाउंट थी वो हमारी नॉर्मल हो जाएगी और जैसे ही हमारे हाइड्रोजन की अमाउंट नॉर्मल होगी ये हमारा जो इसका पीएच था वो नॉर्मल की तरह हमारा फिर से जाने लगेगा। तो इस तरह हमारी दोनों ही सिचुएशन में हमारा ये वाला पूरा का पूरा सिस्टम काम करता है। I hope आपको समझ आ गया होगा, कोई डाउट है तो फिर से आप एक बार इसको देख सकते हो। सेकंड हमारा आता है फॉस्फेट Buffer System. इसके अंदर भी कुछ हमारा इसी तरह का फंडा काम करता है, बस इसमें क्या होता है कि बाइकार्बोनेट की जगह हमारा फॉस्फेट वाला आयन यहाँ पर यूज होता है। अब जो फॉस्फेट आयन है वो हमारा वैसे तो होता है H P O four two negative, तो ये दो फॉर्म में हमारा प्रेजेंट होता है। पहला हमारा होता है मोनोहाइड्रोजन फॉस्फेट। इसमें क्या होता है, मोनोहाइड्रोजन नाम से समझो क्या है, मोनोहाइड्रोजन मतलब एक हमारा हाइड्रोजन यहाँ पे प्रेजेंट है और फॉस्फेट हमारा P O four two negative हो गया, ठीक है। सेकंड हमारा होता है डाई हाइड्रोजन फॉस्फेट। डाई हाइड्रोजन मतलब दो हाइड्रोजन है, तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा H two P O four. अब अगर आप गौर करोगे तो ये हमारे यहाँ पे था, तो देखो यहाँ पर हमने हाइड्रोजन एक रखा तो यहाँ पर टू चार्ज है, लेकिन हमने यहाँ हाइड्रोजन पे टू यहाँ पे कर दिया तो यहाँ पे चार्ज हमारा खत्म हो जाएगा, यानी कि एक चार्ज रहेगा। अब इनकी जब हम रिएक्शन कराते हैं तो ये इस फॉर्म में नहीं करते, ये रिएक्ट करते हैं हमारे इस वाली फॉर्म में, यानी कि N A two H P O four, यानी कि यहाँ पर एच पी ओ फोर ही है लेकिन यहाँ पर एन ए टू। अब टू क्यों लगे, क्योंकि इस पर टू का चार्ज था तो यहाँ पे टू लगा दिए। अब यहाँ पर यहाँ पे हो जाएगा N A H two P O four, यहाँ पर सिर्फ एक था इसलिए यहाँ पर एक हमारा सोडियम लग जाएगा। अब इनका नाम भी हमारा इन्हीं के बेस पर आ जाएगा। ये हमारा मोनोहाइड्रोजन फॉस्फेट है और ये हमारा सोडियम है, तो ये हमारा दो सोडियम है, तो यहाँ क्या हो जाएगा डाई सोडियम मोनोफॉस मोनोहाइड्रोजन फॉस्फेट, यानी कि डाई सोडियम मोनोफॉस्फेट मोनोहाइड्रोजन फॉस्फेट, और यहाँ हो जाएगा सिर्फ सोडियम और यहाँ पे डाई हाइड्रोजन और यहाँ पे फॉस्फेट, तो सोडियम डाई हाइड्रोजन फॉस्फेट। अब इनकी रिएक्शन हम यहाँ कराते हैं, तो पहली कंडीशन हम लेते हैं एसिडोसिस, यानी कि जब हमारी बॉडी में क्या हो गया एसिडिक, यानी कि ब्लड हमारा हो गया एसिडिक, और एसिडिक का मतलब क्या है कि इसमें हाइड्रोजन आयन हमारे थोड़े से ज़्यादा हो गए, तो जब ये ज़्यादा हो जाएंगे तो उस कंडीशन में अपने पहले वाला यानी कि मोनो हाइड्रोजन फॉस्फेट के साथ इसकी रिएक्शन कराते हैं। तो जब हमारा ये पूरा सोडियम यहाँ पे डाई सोडियम मोनोहाइड्रोजन फॉस्फेट इस एच पॉजिटिव के साथ रिएक्ट करेगा तो यहाँ पर ये जो है ना एन इसके साथ क्या करेगा, यहाँ पे ये बाइंड कर जाएगा। तो अब यहाँ पर क्या होगा, एक हमारा सोडियम है वो हमारे यहाँ पे निकल जाएगा और यहाँ पर रह जाएगा सिर्फ Na, और जो आइस था वो हमारे यहाँ जुड़ जाएगा, तो ये बन जाएगा एच टू पी ओ फोर, यानी कि यहाँ पर हमारा जो ये डाइस ये वाला हमारा जो था ये वाला हमारा कन्वर्ट हो जाएगा इसके अंदर, सिंपल सा फंडा है। तो यहाँ पर इसमें से एक Na निकल गया जो बाहर निकल गया, एच ए हमारा जुड़ जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा सोडियम डाई हाइड्रोजन फॉस्फेट और N A S two P O four बन जाएगा। और इसमें क्या होगा कि हमारे जो ब्लड था उसके अंदर जैसे जो एक्स्ट्रा वाले हाइड्रोजन आयन थे वो हमारे यहाँ पे कंबाइंड हो जाएंगे, और इसकी वजह से क्या होगा, इसमें हाइड्रोजन आयन की कमी हो जाएगी, और कमी होने की वजह से जो एसिडोसिस था वो नॉर्मल कंडीशन में आने लगेगा। सेकंड केस समझते हैं। सेकंड हमारा है एल्कलोसिस वाला। अब एल्कलोसिस में क्या था कि हमारे जो हाइड्रोजन आयन थे वो हमारे कम होते हैं, यानी कि इसमें लो होते हैं, तो उस कंडीशन में हम यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं डाई हाइड्रोजन फॉस्फेट का। अब डाई हाइड्रोजन फॉस्फेट में क्या है, N A H two P O four.
अब इसकी रिएक्शन क्या होगा, जो एक्स्ट्रा वाला हम सोडियम होगा हमारे सॉल्यूशन में वो इसके साथ रिएक्ट करेगा और उससे अब ये हमारा फिर से बन जाएगा N A two H P O four और इसका जो हमारा एक हाइड्रोजन था वो हमारे यहाँ पे रिलीज हो जाएगा। और इससे क्या होगा, हमारे सॉल्यूशन में हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन बढ़ने लगेगी और इसके बढ़ने की वजह से हमारा क्या होगा, ये एल्कलोसिस धीरे धीरे हमारा एसिडोसिस की तरफ आएगा और ये हमारा नॉर्मल कंडीशन में आ जाएगा। तो इस तरह बस हमको क्या करना है, वह इनका अपोजिट कर देना है। अगर इसमें हाइड्रोजन आयन कम है तो हमें इसको बढ़ा देना है और यहाँ पर अगर बढ़े हुए हैं तो हमें इन्हें कम कर देना है। तो इस तरह हमारा पूरा का पूरा Buffer System जो है यहाँ पे काम करता है। अब हमारे यहाँ पे दो और बचे हैं, तो एक हमारा आता है रीनल सिस्टम। अब रीनल सिस्टम में कुछ नहीं समझना है, ये हमारा किडनी वाला फंडा होता है। और इसमें क्या होता है कि अगर हमारा एसिडोसिस एल्को दोनों में ये काम कर जाता है, अगर हमारी बॉडी में हाइड्रोजन आयन के अंदर ज़्यादा हो गई है तो ये हमारी बॉडी से उसको रिलीज कर देता है, और अगर कम हो गई है तो ये एब्जॉर्ब कर लेता है। सिंपल सा फंडा है। और एक और है कि ये क्या करता है, बाइकार्बोनेट आयन को भी रीअब्जॉर्ब कर लेता है और इससे क्या होगा, बाइकार्बोनेट आयन हमारा आगे जाके जो बाइकार्बोनेट वाला सिस्टम था वहाँ जाके अपना काम करेगा। तो इस तरह रीनल सिस्टम हमारे यहाँ पे काम करता है। अब थर्ड हमारा होता है रेस्पिरेटरी सिस्टम। अब इसको थोड़ा समझ लो कि ये थोड़ा सा अलग काम करता है। ये क्या करेगा, ये हमारी बॉडी में जो सी ओ टू होता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है, उसको बाहर निकालने और खींचने में हमारी हेल्प करता है। अब देखो दो कंडीशन है, पहली हमारी है एसिडोसिस, जब हमारा एसिडिक नेचर है यानी कि हाइड्रोजन आयन हमारे ज़्यादा हैं, और एल्कलोसिस है जब हमारा बेसिक नेचर है। तो एसिडोसिस में क्या होगा, जैसे ही हमारी बॉडी में एसिडोसिस होता है, ब्लड के अंदर मान लो हो गया, हमारा ब्रेन एकदम स्टिमुलेट हो जाएगा और ब्रेन क्या करेगा, वहाँ पर हमारा रेस्पिरेटरी जो रेट है यानी कि जो हम सांस ले रहे थे उसको बढ़ा देगा, और हम जितनी ज़्यादा सांस लेंगे हमारा ऑक्सीजन उतना ज़्यादा लेंगे और सी ओ टू को हम उतना ज़्यादा बाहर निकालेंगे। तो यहाँ पर क्या होगा कि ब्लड के अंदर जो सी ओ टू है वो हमारा कम होगा, क्योंकि हम बार बार उसको जो है बाहर निकाल रहे हैं। और जब सी ओ टू हमारा बाहर निकल जाएगा तो उस केस में क्या होगा, हमारा जो H two O C O three था ना ये हमारा कम बनेगा और कार्बनिक एसिड हमारा धीरे धीरे यहाँ पर क्या है कम बनने लगेगा, और कार्बनिक एसिड जैसे ही कम होगा हमारा जो पी एच था वो हमारा धीरे धीरे बढ़ने लगेगा। यानी कि यहाँ पर याद रखो रेस्पिरेशन रेट बढ़ा है उसकी वजह से सी ओ टू हमारा ज़्यादा, देखो ऑब्वियसली बात है, लॉजिकल है, अगर हम सांस ज़्यादा तेज़ लेंगे तो हमारा सी ओ टू है वो बाहर निकलेगा, और जब सी ओ टू हमारी बॉडी से कम हो जाएगा तो ऑब्वियसली बात है सी ओ टू से मिलकर हमारा ये बना है यानी कि पानी, और जब हम सी ओ टू, अगर मैं इसको पूरे को आपको ब्रेक डाउन करके दिखाऊं तो ये हमारा होता है एच टू ओ प्लस यहाँ पे सी ओ टू होता है। तो जब सी ओ टू हमारा कम हो जाएगा तो ये आपस में मिल नहीं पाएंगे, और जब ये मिलेंगे नहीं तो ऑब्वियसली बात है हमारा जो कार्बनिक एसिड है वो कम हो जाएगा, और इसके कम होने की वजह से क्या हो जाएगा, हमारी बॉडी का जो पीएच है वो धीरे धीरे बढ़ जाएगा। और यहाँ पर हमारा पीएच कम था, एसिडिक था, तो पीएच जब बढ़ेगा तो ये नॉर्मल यानी कि हमारा जो होम्योस्टेटिक था वो रिटर्न हो जाएगा। अब इसमें बात करें एल्कलोसिस में, तो यहाँ पर ब्रेन के पास स्टिमुलेशन आएगा और हमारे यहाँ रेस्पिरेशन रेट घट जाता है। अब बस इनका जस्ट अपोजिट करते हैं ना, यहाँ रेस्पिरेशन बढ़ा था, यहाँ हमारा घट जाएगा, और यहाँ घटने की वजह से क्या होगा, हमारा सी ओ टू ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि भाई यहाँ पर क्या है रेस्पिरेशन घट गया यानी कि हम सांस स्लो ले रहे हैं, और स्लो लेने की वजह से हमारी बॉडी में जो सी ओ टू था वो काफ़ी लंबे टाइम तक टिके रहेगा, और जब सी ओ टू हमारी बॉडी में रहेगा तो वो कार्बोनिक एसिड भी बनाएगा, और कार्बोनिक एसिड हमारे बॉडी में रहेगा तो वो पी एच को हमारे क्या करेगा, धीरे धीरे कम कर देगा, और हमारे ये फिर से कंडीशन नॉर्मल की तरफ जाने लगेगी। तो इस तरह हमारा पूरा रेस्पिरेटरी वाला फंडा यहाँ पे काम करता है।
तो I hope आपको ये तीनों फंडे समझ आ गए होंगे। अब आपको अगर कोई भी डाउट है आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो अब अगर देखा जाए तो ये वाला पूरा चैप्टर हमारा कंप्लीट हो चुका है। देखो थोड़ा सा लेंथी था ये चैप्टर क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा टॉपिक थे और सारे ही इंपॉर्टेंट थे जो एग्जाम में काफ़ी बार आ चुके थे। Electrolyte replacement therapy, oral ORS वाला और Physiological Acid Base Balance. तो ये सारा ही हमारा कंप्लीट हो गया। अब आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताओ। बाकी इस वीडियो को लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर सकते हो। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट चैप्टर यानी कि थर्ड वाला डेंटल वाले के अंदर। तब friend thank you, take care and आप सब लोग अपना अपनी फैमिलीज का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।